हेलो फ्रेंड्स, सो दोस्तों क्या हाल है गाइज। आपको तो पता होगा कि ओप्पो ने अपना प्रीमियम और popular phone Oppo Reno 8T 5G launch कर दिया है। फाइनली इसके सभी फीचर्स एंड इसकी प्राइस सामने आ गई है। दोस्तों जो इस फोन का लुक्स है वो काफी ज्यादा अमेजिंग है, लेकिन सवाल ये आता है कि क्या हमें ये फोन बाय करना चाहिए? इसके फीचर्स आ रहे हैं, जिस प्राइस पे आ रहे हैं, वो क्या वर्थ it है या वैल्यू फॉर मनी स्मार्टफोन ये है कि नहीं, फोन ओवर प्राइस तो नहीं है। सभी चीजें जानने वाले हम इस वीडियो में। मैं आज आपको बताऊंगा तीन मेजर प्रॉब्लम्स या तीन कमियां कह लीजिए जिनकी वजह से आपको ये स्मार्टफोन बिल्कुल भी बाय नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों अगर चैनल पे नहीं तो यार वीडियो कर दो लाइक एंड चैनल को जोर से कर लो सब्सक्राइब। यार सबसे पहले जान लेते हैं कि क्या हम इसको खरीद कर अपने पैसे वेस्ट तो नहीं करने वाले। आप सबको तो इसके सारे फीचर्स के बारे में तो पता ही होगा, अगर जिन लोगों को नहीं पता है तो हमारे चैनल पे जाके वीडियो देख सकते हैं इनके फीचर्स की। सबसे पहले हम इसकी प्राइस को देखते हैं तो ये सिर्फ एक ही वेरिएंट में लॉन्च हुआ है जो कि 8 128 GB है और जो 8 128 GB की प्राइस आपको 30,000 रुपए देखने को मिल जाती है। बिना टाइम वेस्ट किए आइए बात करते हैं तीन ऐसे मेजर प्रॉब्लम्स की या कमियां मान लीजिए जिसकी वजह से हमें स्मार्टफोन बिल्कुल भी बाय नहीं करना चाहिए। यार सबसे फर्स्ट मेजर प्रॉब्लम्स की जान लेते हैं जो कि स्मार्टफोन में मेन फीचर होता है, वो दोस्तों स्मार्टफोन का डिस्प्ले। दोस्तों डिस्प्ले में देखते हो तो इसमें आपको 6.7 इंचेस का full HD centre punch hole कैमरे के साथ 120 हर्ट्ज का फास्ट सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलता है और ये एक कर्व डिस्प्ले रहेगी। बट यार आप इस डिस्प्ले को क्यों लोगे, क्योंकि सेम एज it is आपको यही डिस्प्ले Realme के 10 Pro Plus में देखने को मिल रही है जो कि 25,000 रुपए का आता है। डेफिनेटली आप अपने 5,000 रुपए बचा सकते हैं। इनफैक्ट अगर हम Realme के 10 Pro Plus से इसको कंपेयर कर लें, Realme का 10 Pro Plus इससे ज्यादा अच्छे फीचर्स लेके आ रहा है कम प्राइस में। यार जो हमारी सेकंड प्रॉब्लम आती है वो दोस्तों स्मार्टफोन का प्रोसेसर, फोन को पावर देता है। तो यार हम बात करें अगर Realme के 10 Pro Plus की, तो इसमें आपको MediaTek की तरफ से एक latest and greatest powerful chipset MediaTek Dimensity 1080 का 5G chipset देखने को मिलता है कि 25,000 के अंदर हमें आ जाता है। लेकिन Oppo Reno 8T की बात करें तो उसमें आपको Qualcomm Snapdragon 695 का एक 5G chipset देखने को मिलता है, क्योंकि हम जनरली देखते हैं तो हमें 15 से 20,000 के फोनों के अंदर हमें जरूर से मिल ही जाता है। तो आप इसको 30,000 रुपए में क्यों ही लोगे? यहाँ पे एटलीस्ट ओप्पो वालों को 778 का 5G chipset देना चाहिए था, तो हम 30,000 रुपए में एक्सपेक्ट कर सकते थे। स्नैपड्रैगन का 695 बिल्कुल भी वर्थ it नहीं है 30,000 रुपए में, तो आप डेफिनेटली 10 Pro Plus को ले सकते हैं। यार अब बात कर लेते हैं हमारे थर्ड बिगेस्ट प्रॉब्लम की, और वो आता है दोस्तों स्मार्टफोन का कैमरा। तो जिन लोगों को फोटोग्राफी करने का, फोटोज लेने का शौक है तो उनके लिए स्मार्टफोन बिल्कुल भी नहीं बना है। Oppo generally Oppo Reno series को एक कैमरा सेंट्रिक स्मार्टफोन कहता है, जो कि बिल्कुल भी नहीं है। तो इसमें देखते हो तो आपको पीछे ट्रिपल कैमरा सेटअप यानी तीन कैमरा पीछे देखने को मिल जाते हैं। तो जो फर्स्ट कैमरा वो 108 MP का देखने को मिलता है जो कि बिल्कुल सही है, लेकिन 2 MP के आपको ultra wide and macro lens दिए गए जो कि बिल्कुल भी वर्थ नहीं करता है 30,000 रुपए में।
क्योंकि 2 MP के कैमरे ना के बराबर होते हैं। इससे बढ़िया तो कंपनी को हटा देने चाहिए इस कैमरा को, कि ये आपको बिल्कुल भी क्वालिटी प्रोवाइड नहीं करते हैं। हम जब ब्रांड को 30,000 रुपए दे रहे हैं तो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं उनसे 12 MP यानी 12 MP का अल्ट्रा वाइड या 8 MP का अल्ट्रा वाइड मान लीजिए, जो कि हमें जनरली 15 से 20,000 के फोनों में मिल रहा है 8 MP का अल्ट्रा वाइड। लेकिन 30,000 रुपए का होते हुए भी इसमें बिल्कुल ना के बराबर अल्ट्रा वाइड कैमरा देखने को मिल रहा है। तो यार कैमरे में भी बिल्कुल भी वर्थ नहीं है। कंक्लूजन की बात कर लें तो अगर आपको बजट के अंदर कर्व डिस्प्ले का फील चाहिए, डायमेंसिटी 1080 की तगड़ी परफॉर्मेंस पावर चाहिए, तो आप डेफिनेटली हमारे Realme के 10 Pro Plus को ले सकते हैं, जो कि आपको 25,000 रुपए में देखने को मिल रहा है। ऐसा करके आप अपने डेफिनेटली 5,000 रुपए तक बचा सकते हो। अगर आपका बजट 30,000 रुपए और आपको 30,000 के अंदर ही फोन बाय करना है तो आप थोड़ा सा वेट कर सकते हैं। 2023 में हमको काफी सारे नए नए फीचर्स के साथ स्मार्टफोन देखने को मिल रहे हैं, बहुत ही जल्दी लॉन्च होने वाले हैं, तो आप थोड़ा सा वेट कर सकते हैं। उन स्मार्टफोन को आप डेफिनेटली बाय कर सकते हैं। यार मेरी तरफ से बिल्कुल भी सजेस्ट नहीं करूंगा कि आप 30,000 रुपए के अंदर ये फोन खरीदें। तो बस वीडियो में इतना ही। वैसे आपको ये 30,000 के अंदर फोन वर्थ it लगता है क्या, ये वैल्यू फॉर मनी स्मार्टफोन है कि नहीं, आप कमेंट में जरूर बता सकते हैं। एंड दोस्तों अगर चैनल पर नया वीडियो कर दो लाइक, वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब जरूर से करें।